Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अब विश का वेट ना नहीं करना पड़ेगा। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी सक्सेस स्टोरी शेयर करूंगी जिसे सुनकर ना आपको अपनी जर्नी में बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। दरअसल ना ये सक्सेस स्टोरी एक सक्सेस स्टोरी तब बनी है जब इसे पूरी तरह से सक्सेसफुल बनाने के लिए ना बहुत सारे एक्शन लिए गए हैं। अब ये बात शुरू होती है कि मेरे पास एक पूरा लेटर आया था जिसमें एक लड़की ने मुझे अपनी स्टोरी बताई थी कि उसकी विश आखिर क्यों मैनिफेस्ट नहीं हो रही है। अब उस पूरे लेटर को पढ़ने के बाद मैंने एक चीज़ देखी कि उसने बार-बार टाइम का बहुत ज़्यादा जिक्र किया है कि कितने कितने दिनों के बाद उसने दूसरी टेक्निक शुरू की है, उसने कितनी देर मेडिटेशन किया है, उसे एक प्रोसेस को करते हुए कितना टाइम देना पड़ा है, दूसरे प्रोसेस में उसने कितना टाइम दिया। इस तरह से उसने अपनी पूरी स्टोरी को अच्छी तरह से मुझे लिख कर भेजा। पर जितने बार मैं उसकी स्टोरी को बार-बार पढ़ रही थी ना, मुझे ये एक बात अपने मन के अंदर फील हो रही थी कि इसने सब कुछ बहुत अच्छी तरह किया है, पर फिर भी आखिर इसकी वो एक चीज़ मैनिफेस्ट क्यों नहीं हुई, क्यों आखिर इसे इतना टाइम लग रहा है अपनी एक विश को मैनिफेस्ट करने में। बट बार-बार उस लेटर को पढ़ने के बाद मैंने एक चीज़ नोटिस की कि उसने बार-बार उस लेटर के अंदर टाइम के बारे में बहुत ही ज़्यादा डिटेल्स में बताया है। अब जब उसने मुझे उस टाइम के बारे में इतना डिटेल्स में बताया, तब आप खुद ही सोचो कि जब उसने अपने प्रोसेस को स्टार्टिंग से स्टार्ट किया होगा तब उसने बार-बार टाइम पीरियड को नोट किया होगा। जैसे मैं इतने टाइम तक इस चीज़ को फॉलो करूँगी, इतने टाइम तक इस चीज़ को फॉलो करूँगी, इसके बाद मैं फिर ये मेथड अप्लाई करूँगी, इसको करने के बाद मैं इतनी देर मेडिटेशन करूँगी। टाइम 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 को ज़्यादा नोट करने की वजह से उसने क्या किया कि अपना एक पैटर्न बना लिया और उस पैटर्न को करते रहने से बार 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 उसकी लाइफ में वही पैटर्न रिपीट हो रहा था। मतलब कि अब क्या हो चुका था कि विश तो दूर दूर चली गई थी, उसने अपने माइंड को इस बात से रिप्रोग्राम कर लिया था कि अब ये टेक्निक ख़त्म होने के बाद मैं दूसरी शुरू करूँगी, दूसरी ख़त्म होने के बाद मैं तीसरी शुरू करूँगी, इसके बाद मैं कुछ और करूँगी। ऐसे करते करते ना उसने अपना एक पूरा पैटर्न बना लिया, एक सर्कल बना लिया। कई बार हम भी अपनी लाइफ में अपने आप को इस तरह के सर्कल में पूरी तरह से ना घेर लेते हैं और हम ये सोचते हैं कि हम तो ये सब कुछ ना अपनी विश को पाने के लिए कर रहे हैं। आपको टाइम को पूरी तरह डिटैच करके अपने आप से रखना है। जितना ज़्यादा आप छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में नोट डाउन करोगे, अपने टाइम के बारे में लिखते जाओगे, बार-बार अफर्म करोगे, सोचोगे कि मैंने इतने दिन इस टेक्निक को किया था, फिर इतने दिन इस टेक्निक को किया था। इसी कारण क्या है ना कि कई सारे लोग बहुत सारी टेक्निक को कर करके कर करके परेशान हो चुके हैं, पर वो एक चीज़ उनकी लाइफ में नहीं आ पा रही है। क्यों नहीं आ पा रही है? क्योंकि अपने आप को मेंटली उन्होंने इस बात से रेडी कर लिया है कि इसके बाद ये करेंगे, इसके बाद ये करेंगे, इसके बाद ये करेंगे। और ऐसा करने से क्या हो रहा है कि जो उनकी एनर्जी है ना, जितनी ज़्यादा उनकी विश तक जा रही है, उतनी ज़्यादा उस टाइम को नोट करने में भी जा रही है। वो टाइम के पास भी जा रही है और वो विश के पास भी जा रही है।
अब विश मैनिफेस्ट होगी या तो टाइम ज़्यादा लगेगा। कहने का मतलब बस ये है कि जितना ज़्यादा आप टाइम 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 के बारे में सोचोगे ना कि इस टाइम ये करना है, इस टाइम वो करना है, इस टाइम ये मेथड, फिर ये, तो ऐसे करने से ना आपको और भी ज़्यादा टाइम ना लगने वाला है। आपको अपनी विश के लिए एक मेथड को फॉलो करना है, अपने माइंड को वहाँ से हटाना है, बहुत ज़्यादा स्टक होके नहीं रहना, पूरे दिन अपनी चीज़ों के बारे में नहीं सोचना और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, अपने आप को मेंटली ये यकीन दिलाना है कि मेरी चीज़ें मेरे पास आ चुकी हैं। क्योंकि अगर आप ये फील नहीं कर रहे हो कि मेरी चीज़ें मेरे पास आ चुकी हैं, तो आप ये फील कर रहे हो कि इस टाइम में मैं ये करूँगी, फिर इसके बाद ये करूँगी, फिर इसके बाद ये करूँगी। क्योंकि अगर ये फीलिंग आपके मन के अंदर कैद हो गई ना और पूरी तरह आपने पकड़ ली, तो ये टाइम वाली चीज़ ना आपको आपकी विश के पास कभी पहुंचने नहीं देगी। अब जब मैंने उन्हें उनके लेटर के बदले में रिप्लाई किया और ये कहा कि आप इसे दोबारा पढ़िए और ये देखने की कोशिश कीजिए कि आपने कितनी बार यहाँ पे टाइम का जिक्र किया है, आपने स्टार्टिंग से अपने प्रोसेस के समय से हर एक टाइम को नोट डाउन किया है, हर एक चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सोचा है, बार-बार अपने भीतर आपने ये फील किया है कि आपको बहुत ही ज़्यादा टाइम लग रहा है। तो उन्होंने कहा जी हाँ, मैं पूरे दिन ये फील करती हूँ, हर समय ये फील करती हूँ, हर टाइम मेरे अंदर ये बात घूमते रहती है कि मुझे बहुत ही ज़्यादा टाइम लग रहा है। और ये फील करने की वजह से क्या हो रहा था कि उनकी चीज़ें उनकी लाइफ में नहीं आ पा रही थी। अब मैंने उन्हें कहा कि बस अब आप अपने भीतर एक बात को पकड़ लीजिए कि मेरे सारे प्रोसेस, मेरी सारी टेक्निक, मेरे सारे मेथड्स को मैंने कंप्लीट कर दिया है और मेरी चीज़ मेरी लाइफ में है। आपको मेंटली इस बात को पूरी तरह पकड़ के रखना है। सुबह उठते साथ मिरर के सामने जाके आपको अपने अफर्मेशंस को रिपीट करना है, अपनी आंखों में आंखें डाल के कि मेरी चीज़ें मेरे पास ऑलरेडी आ चुकी हैं, जो मैं विश चाहती थी वो मैनिफेस्ट हो चुकी है। और जब जब आपको याद आए कि बहुत टाइम लग रहा है, आपको बार बार इसी चीज़ को ना रिपीट करना है। और ये सेम चीज़ रिपीट करने से कुछ ही दिन के अंदर, I guess 17 या 18 डेज़ के अंदर उनकी चीज़ें उनके पास आ गई। और अब उन्होंने अपनी सक्सेस स्टोरी मुझे लिख के दोबारा भेजी है कि उनकी चीज़ें मैनिफेस्ट हो गई। कई बार ना जब हम बहुत ज़्यादा टाइम के बारे में फोकस्ड रहते हैं, बहुत ज़्यादा अपनी एनर्जी उस जगह देते रहते हैं कि मेरी चीज़ें नहीं आ रही, नहीं आ रही, नहीं आ रही, इतना टाइम लग चुका है, ये मेथड कर लिया है, अब क्या करना है, चेक करते रहते हैं, परेशान होते रहते हैं, तो हम उसी जंगल में अपने आप को फंसा के रखते हैं, एक जाल में अपने आप को कैद कर लेते हैं। और आपको अपनी विश को मैनिफेस्ट करने के लिए खुद को हमेशा फ्री होकर रखना है। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.